Hello students, I Mili Yadav and welcome to my YouTube channel knowledge etude maths. Guys please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिल सके। हम सॉल्व करने जा रहे हैं example 11 chapter 1 real number से। दिया है एग्जाम्पल में show that three root two is irrational number. तो जैसा कि इस क्वेश्चन में आपको इस पूरे टर्म को इरेशनल शो करना है, लेकिन आपको पता है कि इसमें सिर्फ रूट टू एक इरेशनल है, थ्री तो एक रैशनल नंबर है, बट ये रूट टू इरेशनल नंबर होने की वजह से थ्री भी एक रैशनल और इरेशनल का मल्टीप्लाई हो गया तो ये इरेशनल हो गया। लेकिन आपको सबसे पहले जो आपका मेन रैशनल इरेशनल है उसे आपको प्रूव करना होगा। अगर ये क्वेश्चन कुछ ऐसा गिवन होता, given that root two is irrational then show that कि थ्री रूट टू इज इरेशनल, तब आपको सिर्फ वही स्टेप लिखना होता जो अभी हम इसे सॉल्व करने जा रहे हैं। लेकिन ऐसा तो इस क्वेश्चन में कहीं नहीं दिया कि रूट टू एक इरेशनल है, देन आपको ये प्रूव करना है कि three root two is also irrational. तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे रूट टू को एक इरेशनल प्रूफ करना होगा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपनी थ्योरम 1.4 के अकॉर्डिंग इसे सॉल्व करना होगा। जैसा कि आपकी थ्योरम कहती है कि रूट टू को आपको इरेशनल प्रूफ करना है, तो आपको सबसे पहले ये करना होगा। ये क्वेश्चन आपका फोर मार्क्स में बोर्ड में पूछा जाता है, तो उसको आपको करने के लिए अगर आपको फोर मार्क्स पूरे चाहिए तो आपको क्या करना होगा कि इसको आपको पहले रूट टू को इरेशनल प्रूफ करना होगा, देन आपको थ्री रूट टू को इरेशनल प्रूफ करना होगा। तो वो स्टेप फिर बहुत छोटा हो जाता है। लेकिन अगर ये आपका गिवन होता इरेशनल ऑलरेडी और ये इसको सॉल्व करना हो तो वो स्टेप आपका बहुत शॉर्ट हो जाएगा, उसे हम अभी सॉल्व करने वाले हैं। बट अगर लॉन्ग में पूछा तो आपको ऐसे करना है कि पहले रूट टू को इरेशनल प्रूफ करना है। सबसे पहले आपको इरेशनल प्रूफ करने के लिए रूट टू को क्या करना होगा, एक रैशनल नंबर मानना होगा। तो हम ये लेट कर लेंगे कि ये आपका एक रैशनल नंबर है। अगर ये रैशनल होगा तो ये पी बाई क्यू के फॉर्म में होगा, यानी इस तरह से रैशनल नंबर होगा। और इस तरह से हमने इसको ए अपॉन बी लिख लिया, यानी ये पी बाई क्यू का फॉर्म है, जहाँ पर ए और बी आपके को प्राइम्स होंगे और बी की वैल्यू ज़ीरो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये ज़ीरो हो जाएगा तो ये इनफाइनाइट हो जाएगा। कोई भी नंबर अगर ज़ीरो से डिवाइड हो रहा है तो वो इनफाइनाइट हो जाता है, देन वो अनडिफाइंड ही हो जाएगा तो फिर रॉन्ग हो जाएगा, तो इसलिए बी ज़ीरो नहीं होना चाहिए। देन आपको यहाँ पर अगर ए और बी को प्राइम है, को प्राइम का मतलब होता है जिनका कॉमन फैक्टर सिर्फ एक आता है, वन होता है, उनका एच सी एफ सिर्फ वन होता है, वन के अलावा कुछ भी नहीं होता, तो इसलिए यहाँ पर ये को प्राइम आने चाहिए। बट जब हमने इसे सॉल्व किया और ये देखा कि ए जो है वो टू से डिवाइड हो रहा है और बी जो है वो भी आपका क्या था, यहाँ पर देखा हमने तो टू से डिवाइड हो रहा था, यानी आपका ए और बी दोनों ही टू से डिवाइड हो रहा है। तो अगर आपके दोनों नंबर्स टू से डिवाइड हो रहे हैं, लेकिन हमने तो यहाँ पे को प्राइम लेट किया था, तो इसका मतलब है कि ये हमने गलत रॉन्ग रॉन्ग हमने लेट किया था, यानी इसमें टू भी एक फैक्टर आ रहा है इसका, जबकि टू इसका टू फैक्टर नहीं आना चाहिए था, सिर्फ वन ही फैक्टर में आना चाहिए था, यानी हमने ये गलत रॉन्ग किया। इसका मतलब है कि ये रूट टू इरेशनल हो जाएगा, यानी जो हमने रैशनल लेट किया था, एज्यूम किया था, वो रॉन्ग है, यानी ये आपका इरेशनल है। तो इतनी बात आपको जो है पहले सॉल्व करनी है, देन आपको क्या करना है, फिर उसके बाद अगेन आपको यहाँ पर इसे एज्यूम करना है, तो उसको फिर ऐसे सॉल्व करेंगे। Let us assume that three root two is rational. तो अब आपको इसे रैशनल दिखाना होगा। ये स्टेप बहुत छोटा होगा क्योंकि आपको ये ऑलरेडी आपने प्रूव कर ही दिया है कि रूट टू एक इरेशनल है, तो आपको फिर बस केवल इतने टर्म्स को करने के लिए बहुत छोटा स्टेप करना है। देखिए क्या क्या करना है। इससे पहले आप root two, three root two को रैशनल लेट कर लेंगे। इसका मतलब ये भी पी बाई क्यू के फॉर्म में होगा, मतलब ये ऐसा होगा, now let, now let three root two is equal to A by B, ये इस फॉर्मेट में होगा। यानी इसको आप क्या लिखेंगे, जहाँ पर ए और बी आपके को प्राइम होंगे, where A and B are co prime, co prime and positive integer, और साथ ही साथ पॉजिटिव इंटीजर भी होंगे क्योंकि इंटीजर्स वो होते हैं जो नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग, और ए और बी को भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी ये होगा एंड इसके साथ ही साथ आपका where B is not equal to zero भी होना चाहिए, नहीं तो ये रैशनल नहीं रहेगा। तो इस तरह से करने के बाद जैसा कि आपने सिर्फ इसे ही प्रूव किया है कि ये इरेशनल है, तो इसका मतलब आपको पूरे टर्म्स को जो है एक साइड करना है और रूट वाले वैल्यू को एक साइड करना है। और अगर आपने इसे प्रूफ नहीं किया है तो इसका मतलब आपके क्वेश्चन में वो गिवन होगा, तब भी आपको रूट वाली वैल्यू को एक साइड करना होगा। लेकिन आपको रूट टू को इरेशनल प्रूफ करना ही करना है। अगर गिवन है तो ठीक है, नहीं है तो करना ही पड़ेगा, नहीं तो मार्क्स नहीं मिलेंगे आपको, क्योंकि ये फोर मार्क्स का आपका बोर्ड में आता है। तो आप इसको रूट टू को एक साइड रखिए, A upon B three B लिखिए। फिर आपको यहाँ पर जैसा कि दिख रहा है ए और बी के फॉर्मेट में ये चीज़ें हमारी आ गई हैं, तो हमने यहाँ पर जैसा कि हम जानते हैं, as we know that A and B are positive integers, जैसा कि हम जानते हैं कि आपके एक पॉजिटिव इंटीजर है, तो देयरफॉर ये पूरा टर्म एक रैशनल नंबर हो जाएगा, क्योंकि अगर ये रैशनल है तो यहाँ पर रैशनल से थ्री को डिवाइड किया है ए और बी, ए यहाँ पे अपॉन में थ्री बी है, तो यानी इसके साथ में ये भी एक रैशनल ही होगा। तो इसका मतलब है ये जो पूरा टर्म है ए अपॉन थ्री बी क्या हो जाएगा, इज़ अ रैशनल नंबर हो जाएगा। ये अगर आपका रैशनल नंबर हो गया तो अब अभी आपने यहाँ देखा कि रूट टू एक इरेशनल है, बट इस अकॉर्डिंग देखें तो रूट टू अगर रैशनल के इक्वल है, यानी यहाँ बीच में इक्वल का साइन लगा है और ये रैशनल है और ये इक्वल का साइन लगा है, इसका मतलब ये भी रैशनल होगा। तो इसका मतलब therefore root two is also a rational number, इसका मतलब ये भी एक क्या हो जाएगा, रैशनल नंबर हो जाएगा। बट अभी अभी जस्ट प्रूव किया हमने कि रूट टू तो एक इरेशनल है, इसका मतलब है ये रॉन्ग हो गया। बट हम यहाँ लिखेंगे but root two is irrational, ये चीज़ हमें पता है। अगर गिवन है तो हम लिखेंगे गिवन that, और अगर नहीं गिवन है हमने प्रूव किया तो लिखेंगे जस्ट प्रूव्ड, यहाँ पर लिखेंगे जस्ट प्रूव्ड, अभी जस्ट प्रूव किया हमने। तो इसका मतलब हमने जो रॉन्ग लेट किया है वो रॉन्ग लेट किया है, इसका मतलब हम यहाँ लिखेंगे कि this contradict the fact that root two is irrational number. तो इसका मतलब ये हुआ कि, अ, यहाँ पर क्या हो जाएगा, देयरफॉर ये जो हमने ये लेट किया वही गलत है। This shows our assumption is incorrect, incorrect. तो अगर यही इनकरेक्ट हो गया रैशनल लेट करना ही, तो इसका मतलब ये रैशनल नहीं है, यानी इन, इन, इरेशनल है। तो देयरफॉर थ्री रूट टू इज इरेशनल। तो ये हो गया आपका इरेशनल और हैंस प्रूव्ड हो गया। तो ये था आपका example 11। Thank you so much for watching.